नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का A.S. ACADEMY में। और दोस्तों आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं आपके लिए jail prahari 2018 का पेपर। दोस्तों जो jail prahari का पेपर आपका 2018 में हुआ था, उसमें 4 अक्टूबर 2018 को सुबह की शिफ्ट में जो पेपर हुआ था उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। इसमें आज जो हम पोर्शन कराएंगे दोस्तों, हिंदी का पोर्शन कंप्लीट कराएंगे और हम डेली आपको old paper यानी जितने भी पुराने पेपर हैं jail prahari के, उन सभी पेपर को एक एक सब्जेक्ट वाइज लेकर आएंगे, तो आपको समझने में आसानी होगी। दोस्तों जैसा कि आज हम आपके साथ में हिंदी का लेकर आए हैं, कल हम आपके साथ science का पोर्शन लेकर आएंगे, फिर मैथ्स का पोर्शन लेकर आएंगे, फिर सामान्य ज्ञान का पोर्शन लेकर आएंगे। इस तरीके से हम आपको डेली old paper लेकर आएंगे jail prahari से रिलेटेड सारे, ठीक है। तो आज जो हम पेपर करने वाले हैं दोस्तों, आज का पेपर हमारा हिंदी का है। और दोस्तों ध्यान रखिएगा, हिंदी 4 अक्टूबर 2018 को सुबह की शिफ्ट का ये पेपर है 2018 में, तो ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों अब हम स्टार्ट करेंगे अपना पेपर। पहला पोर्शन जो होता है जनरल नॉलेज का, लेकिन आज हम जनरल नॉलेज का पोर्शन नहीं लेकर आए हैं, जो हम लेकर आए हैं वो हिंदी का। तो दोस्तों आज हम आपको हिंदी के बारे में सारा बताएंगे और हिंदी के जितने भी क्वेश्चंस थे jail prahari 2018 में यानी 4 अक्टूबर 2018 को जो पेपर हुआ था उसकी शिफ्ट में सुबह वाली यानी फर्स्ट शिफ्ट में जितने पेपर में क्वेश्चंस पूछे गए थे उन सभी क्वेश्चंस को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए दोस्तों ये हमारा आ गया सेकंड पोर्शन, ठीक है। देखो यहाँ पर फिनिश हो जाता है। ये है हमारा सेकंड पोर्शन हिंदी का। इस बात को आप देख रहे होंगे, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, जूम करके इसको देखेंगे। पहला क्वेश्चन है हमारा, वीर पुत्र को जन्म देने वाली माता के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा होगा। यहाँ पर कहा जा रहा है कि ऐसी माता जो वीर पुत्र को जन्म देती हैं उनके लिए यदि हम कहें तो एक शब्द में क्या कहा जाएगा। तो वीर पुरुष या फिर वीर प्रसव या वीर प्रसून या वीर प्रभु। तो देखिएगा इधर पे जो सही आंसर होगा आप देख रहे हैं नीचे इधर पे मैंने आंसर भी दिए हैं तो आपको आसानी होगी समझने में। वीर प्रभु नहीं कहा जाएगा क्योंकि यहाँ पर कोई भगवान ने को जन्म नहीं दिया है। वीर प्रसून भी नहीं कहा, कहा जाएगा। वीर प्रसव जो प्रसव तो बच्चे को जन्म दिया वो नहीं कहा जाएगा। यहाँ पर जो आंसर होगा वो वीर प्रसु होगा। तो ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट आंसर सही होगा। ऐसी माता जो वीर बच्चे को जन्म देती हैं उसको हम वीर प्रसु कहते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा, ओरछा का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है। ओछा, सॉरी ओरछा नहीं है, ओछा है मतलब छोटा। ओछा, तुच्छ, नीचता, लघुता या गंभीर। अब देखिएगा यहाँ पर, यहाँ पर हमें विलोम शब्द बनाना है, यानी विलोम शब्द ओछा, ओछा का कौन सा सही विलोम शब्द होगा वो देखिएगा। तुच्छ, मतलब बिल्कुल गिरा हुआ आदमी, कहते तुच्छ, नीचता, लघुता या गंभीर। ओछा का जो सही विलोम शब्द होगा वो गंभीर होगा यहाँ पर, तो फोर्थ आंसर हमारा इस राइट होगा। देखिए कहीं मैं बिल्कुल व्यवस्थित तरीके से आपको सारे पेपर डेली लेकर आऊँगा। आज मैं फर्स्ट पेपर लेकर आ रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा, बट मैं आज से डेली आपको old paper लेकर आऊँगा jail prahari के। संवाद के लिए सही संधि विच्छेद चुनिए। संवाद के लिए यदि हम सही संधि विच्छेद का बात करेंगे तो हमें विच्छेद करना है, तो सम धनबाद, सम धनबाद। अब यहाँ पर देखना ऊपर सा और नीचे शक्कर वाला सा है, फिर शम धनबाद, साम धनबाद, तो इसका जो सही आंसर होगा वो आप देख रहे हैं शम धनबाद है ना। ऑप्शन आपका क्या होगा, थर्ड आंसर is right होगा। यानी यदि आप कहेंगे कि संवाद के लिए सही संधि विच्छेद होगा तो वो कौन सा होगा आपका, शम धनबाद है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आया था इसमें, श्रृंगार का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? श्रृंगार, श्रृंगार का शुद्ध रूप है ना, तो श्रृंगार कैसा लिखा जाता है? देखो श्रृंगार, ये तो श्रृंगार हो गया क्योंकि आ की बिंदी नहीं लगी। अभी श्रृंगार, ये श्र रा की भी नहीं लगी इसलिए नहीं होगा। श्रृंगार, ये मतलब इसमें रा की भी नहीं लगी इसलिए नहीं होगा। इसका मतलब ऑप्शन हमारा फर्स्ट आंसर is right होगा, श्रृंगार का शुद्ध रूप निम्न में से ये पहला वाला ही है। ठीक है, ठीक, चलिए नेक्स्ट है मानवीय का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? मानवीय का यदि हमें शुद्ध रूप बताना है तो मानवीय का जो शुद्ध रूप होगा वो कौन सा होगा? माननीय, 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 माननीय। इस बात को समझना, आपको एक ही शब्द का उच्चारण करके देखना पड़ेगा। आपको तो बताना है माननीय का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा होगा, तो माननीय, तो हमारा कौन सा आंसर हो जाएगा? फर्स्ट आंसर is right हो जाएगा। क्या होगा? माननीय, है ना, नॉर्मल बोलते हैं माननीय। चलिए छठवां क्वेश्चन है आपके सामने, चिड़ी मार का सामाजिक विग्रह निम्न में से कौन सा है? चिड़ी मार, चिड़ी मार का मतलब होता है बेवकूफ, चिड़ियों को पालने वाला, चिड़ियों को मारने वाला, चिड़ियों को खाने वाला। यहां पर बात कही जा रही चिड़ी मार, तो हमारा क्या होगा? चिड़ी धन मार, यानी मार का मतलब मारना, तो चिड़ियों को मारने वाला वो आदमी होता है चिड़ी मार। तो ऑप्शन हमारा क्या आंसर होगा? चिड़ियों को मारने वाला, तो थर्ड आंसर हमारा राइट होगा। ठीक है, समझना, मैं आपको सारे पेपर लेकर आऊंगा। नेक्स्ट, अंधे को दो आंख मिलना मुहावरे का अर्थ निम्न विकल्पों में से कौन सा सही? अंधे को दो आंख मिलना, योग्यता ना होने पर भी सफल होना, अत्याचार होना, मनोकामना पूर्ण होना या बुद्धि नष्ट होना। देखो अंधे को दो आंख मिलना, अंधे को दो आंख मिलने का मतलब है ऐसा इंसान जिसको जो चीज मिल ही ना रही हो और वो डेली सोचता हो मुझे ये मिल जाए, मुझे ये मिल जाए, लेकिन ना मिल रहा हो, और जब वो चीज उसे मिल जाती है तो कहते हैं अंधे को दो आंख मिल गई, मतलब उसकी मनोकामना पूर्ण हो चुकी है। जैसे कहते हैं अंधे के हाथ बटेर लग जाना, सेम वैसा ही है कि अंधे को दो आंख मिलना, है ना। तो ऑप्शन क्या होगा हमारे यहाँ पर आंसर, मनोकामना पूर्ण होना। ठीक है। ईश्वर का सामासिक विग्रह निम्न में से कौन सा है? ईश्वर दत्त, है ना, ईश्वर ने ईश्वर दत्त का हमें सामासिक विग्रह करना है। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है एक नाम, दूसरा ऑप्शन है ईश्वर द्वारा किया हुआ, ईश्वर द्वारा लिया हुआ, ईश्वर द्वारा दिया हुआ। तो देखो हमें इधर पे ईश्वर दत्त, अब इसको बात को समझो, ईश्वर मतलब हम यदि लिखेंगे तो ईश्वर धन दत्त, दत्त मतलब देने वाला, तो दत्त मतलब देने वाला, तो हमें आंसर क्या होगा? ईश्वर द्वारा दिया हुआ, मतलब जो ईश्वर ने दिया हमें, देने वाला कौन है? ईश्वर है। तो ऑप्शन इसका फोर्थ आंसर इज राइट हो जाएगा, ईश्वर द्वारा हमारे लिए दिया हुआ, उसे बोलते हैं ईश्वर दत्त। ठीक है, चलिए संशय के लिए सही संधि विच्छेद को चुनिए। संशय, संशय, तो देखो संशय को सही विच्छेद क्या होगा? सं शम धन सय। ठीक है, अब इधर पे आप कैसे कहोगे, क्योंकि जो यहां पर शक्कर वाला सा है तो नहीं होगा आंसर, सम धन सय। अब इधर पे देखो, इधर पे सय तो ठीक है, बट यहां पर आपको हलंत नहीं लगा है माँ में, इसलिए नहीं होगा। तो हमारा जो आंसर होगा वो थर्ड सम धन सय। ठीक है, तो हमारा option third answer is right. आन प्रत्यय से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? आन, आन कहाँ लगा है? आनंद, उड़ान, आन, बान, आना। तो देखिएगा उड़ान, आप देखो आनंद, आ, आ में तो सिर्फ आ आ रहा है, आनंद, आनंद, आनंद तो नहीं बोलते हम लोग, हम क्या बोलते हैं? आनंद, है ना, आनंद। तो इसमें आन तो शब्द नहीं आ रहा है, उड़ान, उड़ान, उड़ान में नहीं आ रहा है, आन बान, आन बान दो शब्द हो गए, आना या फिर उड़ान। तो अब देखो उ उड़ान, आन, जो आपका उ धन ड़ा धन ना, तो इधर पे आ रहा उ आन, उड़ान, उड़ान, अड़ा जो शब्द है उसमें आ, आ रहा है ना, तो आन, तो आपका क्या होगा ऑप्शन उड़ान सही होगा। ठीक है, option number second answer is right होगा। आप इस तरीके से हिंदी को समझोगे तो बहुत आसान हो जाएगी। ओजस्वी का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है? ओजस्वी का सही विलोम शब्द क्या है? देखो क्वेश्चन में थोड़ा टाइम लग जाए, लेकिन समझो, समझ के आंसर दोगे तो बिल्कुल राइट होगा। ओजस्वी का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है? ओजहीन, ओजहीन, यहां पर लिखा है ओजहीन, ओजहीन, अब यहां पर आओ, ओज में औ नहीं आता है, ओजाहीन, ओजा नहीं होता है, ओजहीन, तो यहां पर देखो ओजा नहीं होता इसलिए आंसर नहीं होगा, औ नहीं होता इसलिए आंसर नहीं होगा, ओजहीन नहीं होता इसलिए आंसर नहीं होगा। इसका मतलब ओजहीन, ओजस्वी का ओजहीन, तो ऑप्शन क्या होगा हमारा, फोर्थ आंसर is right होगा। नेक्स्ट, साग सब्जी खाने वाला के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा होगा? सक आहार, सक आहार, साकी, सब्जहार या फिर शाकाहारी। कहते हैं शुद्ध शाकाहारी, जो शुद्ध शाकाहारी की बात कही जाएगी वो होगा हमारा शाकाहारी। जो सब्जी भाजी खाएगा, क्या हरी सब्जियां खाएगा, दाल रोटी खाएगा, उसे क्या कहेंगे? शाकाहारी तो कहेंगे। तो ऑप्शन हमारा फोर्थ आंसर is right होगा। ठीक है, चलिए, दुख के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्द की पंक्ति चुनिए। ऐसे दुख, देखो कष्ट, कलश, वेदना। अब इधर पे कष्ट तो होता है, वेदना भी होता है, लेकिन कलश नहीं होता है। ठीक है, कष्ट, द्वेष, वेदना, द्वेष नहीं होता है इधर पे, है ना। कष्ट, क्लेश, वेदना बिल्कुल ये होता है, लेकिन कष्ट, क्लेश यहाँ पर वंदना, तो वंदना नहीं होता है। इसका मतलब दुख के लिए सही पर्यायवाची होंगे कष्ट, क्लेश और वेदना। तो ऑप्शन थर्ड आंसर is हमारा राइट होगा। ठीक है, दुष्ट के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्द की पंक्ति को चुनिए। अब यहां पर हमें दुष्ट के सही पर्यायवाची पंक्ति को चुनना है। दुष्ट, दुर्जन, अधम, नीच, पहले आंसर सही होगा, ऐसा है, या दुर्जन, अधम, नीच, या फिर आपका दुर्जन, अधम, नाच, थर्ड आंसर नहीं होगा। दुर्जन, अधम, सॉरी यहां पर सुरजन, अधम और नीच, ये भी नहीं होगा। लेकिन आपका ऑप्शन क्या होगा? देखो यहां पर अघम लिखा है, यहां पर अधम लिखा है, तो आपका जो आंसर क्या होगा? अधम होगा, अघम नहीं होगा। इस बात को ध्यान रखना। ठीक है, दुर्जन, अधम और नीच। ठीक है, तो ऑप्शन सेकंड आंसर राइट। अभि उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? अभि उपसर्ग यानी आभिराम। अब यहां पर अभि में छोटा आ है तो बड़ा आ आ रहा है तो नहीं होगा। अभिराम बड़ा आ आ रहा नहीं हो रहा। अभिराम और अभिराम, अब यहाँ पर अभी की बात आ रही तो अभी होना चाहिए, यहाँ पर तो अभी है तो अभी नहीं होगा, मतलब कौन होगा? अभिराम, है ना। तो ऑप्शन क्या होगा हमारा? थर्ड आंसर is right होगा, अभिराम। ठीक है, चलिए, सु उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? सु से सुफल, सोफल, सुफल या सफल। अब देखो यहाँ पर तो सु बड़ी वाली लगी तो नहीं होगा, सफल में कुछ नहीं लगा मतलब नहीं होगा, इसका मतलब सोफल में नहीं होगा, मतलब सु छोटी वाली जिसमें लगी हो वो होगा आपका सुफल। तो ऑप्शन क्या होगा आपका आंसर, फर्स्ट वाला इज राइट होगा। ठीक है, चलिए अब देखो, देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही, निम्न में से कौन सा अलंकार है। अब हमें यहाँ पर अलंकार बताना है, संदेह, अतिशयोक्ति अलंकार, उपमा अलंकार या भ्रांतिमान अलंकार। तो इधर पे बात आप समझो, कहा जा रहा है देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही। अब मतलब स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही। अब सोचो भैया, स्वर्ग से मिलने गगन में कौन आ रहा, अतिशयोक्ति हो गई मतलब ये तो है ना। तो ऑप्शन आपका कौन सा आंसर होगा, सेकंड आंसर इज राइट होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट है, हाट बाट कोट ओट ओटनी अगार पोरी, खोरी खोरी दोरी दीनी अति अति आगी है, आरत पुकारत संभारत ना को काहू, व्याकुल जहां सो तहां लोग चले भाभी है। समझ रहे कौन सा रस है अब हमें बताना है। तो यहाँ पर रुद्र रस, बीभत्स रस, भयानक या करुण रस। तो इसमें जो हमारा आंसर क्या होगा, कह रहे हैं ना, हाट बाट कोट ओट ओटनी अगार पोरी, खोरी खोरी दोरी दीनी अति अति आगी है। इसका मतलब आकर पुकारत संभारत ना को, मतलब कोई संभाल नहीं रहा है यहाँ पर। व्याकुल जहां तो जहां सो तहां लोग चले भागी, कहीं भी भाग रहे लोग, मतलब भयानक टाइप की बात कही जा रही है यहाँ पर, है ना। तो option third answer is right हो। नेक्स्ट हमारा, सिर पर बैठो काग, आंख दो खात निकारत, खींचत जीभई स्यार अति आनंद उर्धारत। निम्न में कौन सा रस है, तो समझ गए, यहाँ तो बीभत्स रस है आपका, सिंपल सी बात है, बीभत्स रस होगा, क्योंकि सिर पर बैठो काग, एक कौआ सिर पर बैठा है, आंख दो खात निकारत, मतलब दोनों आंख निकाल के खा रहा है वो, खींचत जीभई स्यार, मतलब जो स्यार है वो जीभ खींच रहा है, अति आनंद उर्धारत, मतलब बहुत आनंद आ रहा है उनको, मतलब बीभत्स रस है यहाँ पर, है ना। ठीक है, नेक्स्ट, तुम यहां पर कहा जाए कि तुम तीन देव में को नर नारायण या की दो, निम्न में कौन सा अलंकार है। इंदर पे कि तुम तीन देव में को नर नारायण या की दो, यहां पर संदेह हो रहा है, समझ में नहीं आ रहा कि चल क्या रहा है, संदेह अलंकार होगा। ठीक है, चलिए तो इधर पे देखो, अब हमने हिंदी का तो फिनिश कर लिया है, आगे जो आ रहा है वो english का आएगा। english का पेपर हम आपको कल बताएंगे, मतलब एक एक करके हम डेली आपको एक एक पेपर, old paper लेकर आ रहे हैं जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और आपको बहुत ही हेल्प करेंगे परीक्षा में। तो चलिए दोस्तों, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। यदि आप मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग तीन के नोट्स मंगाना चाहते हैं या फिर आप jail prahari के नोट्स मंगाना चाहते हैं तो हमारे A.S. ACADEMY के माध्यम से नोट्स प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। दिए गए नंबर पे अपना नाम और अपना एड्रेस लिख के मुझे भेजिएगा, वहाँ पर आपको नोट्स मिल जाएंगे। तीन से चार दिन में नोट्स आपके घर पे स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेज दिए जाते हैं। यदि आप सफलता चाहते हैं तो एक बार जरूर मंगाएं और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन के साइन पर क्लिक कर लें, जिससे आने वाले हमारे सभी लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहेंगे। नमस्कार, अपना बहुत ख्याल रखिएगा।